हे गुड मॉर्निंग गाइस तो आज है हमारी first service का दिन और अपनी XUV300 की सर्विस के लिए हम निकल चुके हैं mahindra के शोरूम। तो first service में बता दूं कि जस्ट जनरल चेकअप होता है, ऐसा कुछ नहीं करते, कोई ऑयल चेंज नहीं होता, कोई कुछ नहीं होता। बट हाँ, अगर हमें कुछ अपना इशू बताना होता है तो हम उसको डिस्कस करते हैं और उसके बाद वो लोग सोल्यूशन निकालते हैं। तो मेरे इस XUV300 को लिए हुए महीना हो चुका है, ऑलमोस्ट हफ्ता ज़्यादा हो चुका है। गाड़ी कितनी चली है एक बार ये देखिए, गाड़ी चल चुकी है ऑलमोस्ट 1038, जो कि 1000 किलोमीटर पर ड्यू हो जाती है सर्विस। तो अभी क्या है कि एक हफ्ता ज़्यादा हो गया, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। सर्विस का टाइम हमने अभी अपॉइंटमेंट ले ली थी और वहीं जा रहे हैं। दो इशू जो है मुझे डिस्कस करना है। इसके बैक साइड में जो लेफ्ट साइड आप देख रहे हो उस कोने में, वहाँ से एक आवाज़ आती है। वो क्या आवाज़ है वो आज तक मुझे पता ही नहीं चल पाई। सेकंड, इसकी अलाइनमेंट का इशू है। अलाइनमेंट मैं हाईवे पे गया था तो हाईवे पे क्या हो रहा है कि अगर मैं कंफर्ट मोड में चलाता हूँ तो वो राइट साइड में भाग रही है गाड़ी, और अगर स्पोर्ट्स मोड में चला रहा हूँ तो वो भाई लेफ्ट साइड में भागी जा रही है। तो ये दो इशू मुझे डिस्कस करने हैं। तो अब बस हम पहुंचने वाले हैं, जस्ट मैं शोरूम के थोड़ा सा ही बाहर खड़ा हूँ। सो मैंने कहा कि वीडियो स्टार्ट कर देते हैं और साथ में हमारी नंबर प्लेट आ चुकी है, अब ये लगवा लेंगे नंबर प्लेट यहीं से ही। और जो साउंड आ रही है ना बैक साइड से, वो तब आती है जब मैं ट्रेल ऐसे ऐसे करता हूँ, समझ रहे हो। अगर मैं स्मूथ रोड पे चलूँ तो कोई साउंड नहीं है, बस जैसे ही मैं टर्न करता हूँ, जैसे ही यहाँ पे you can say कि ऑफ रोडिंग जैसा माहौल आता है ना, तब भाई साहब वहाँ पे वो साउंड करता है। वो ही चेक कराना है कि क्या साउंड करता है वो।
तो भाई हम पहुंच चुके हैं service center और ये देखो, पहले गाड़ी की हालत दिखा देता हूँ कि कितनी गंदी है, क्योंकि अभी सर्विस करानी थी, इसी चक्कर में ना पिछले तीन दिनों से ना गाड़ी को मैंने साफ़ ही नहीं किया, कहीं जाना भी नहीं था, इसलिए गाड़ी ऐसी खड़ी रही। देख रहे हो छींटे। तो वॉशिंग होनी ही थी यहाँ पे और यहाँ अच्छे से हो जाती है, तो मैंने इसलिए दो दिन ना वॉश किया ही नहीं। अब यहाँ देखते हैं, यहाँ बिल्कुल अच्छे से हो जाएगी। वैसे भी first service है तो और कुछ तो होगा नहीं, वॉशिंग बहुत बढ़िया करते हैं तो वॉशिंग पे ही ज़्यादा फोकस रहेगा। मैं साफ़ करके क्यों लाऊँ भाई, ठीक है ना। तो यहीं पे प्लान है, अब यहीं पे अच्छे से देखते हैं कितनी अच्छे से करते हैं, यही देखना बाकी है बस। ये देखो भाई, जॉब कार्ड तो बन गया है और बोला है कि जाके लॉन्ज में वेट करो, आराम करो। अब देखते हैं, अभी तो सर्विस लेन में भी नहीं है, जस्ट ऐसी बाहर ही खड़ी है। देखते हैं कब तक बुलाते हैं और कब ये स्टार्ट करते हैं सर्विस, तब तक देखते हैं, मूवी देखते हैं और क्या।
बस यार वेट करी जा रहे हैं, चार घंटे हो गए हैं, बताओ सुबह के आए हुए हैं, इतना टाइम लगता है, पूरा दिन ही निकाल दिया। अभी भी वॉशिंग बाकी है, देखो कब तक वॉशिंग कंप्लीट होती है। अभी देख के आया नीचे में, अभी तो लगी भी नहीं है वॉशिंग के लिए। चलो देखते हैं, बताता हूँ आपको।
और भाई फाइनली वॉशिंग के लिए लग गई है। और सबसे पहले ये लोग क्या कर रहे हैं, फ्लोर की क्लीनिंग कर रहे हैं। पहले उन्होंने प्रेशर वो किया, एयर प्रेशर से सब कुछ क्लीन किया, अब ये वैक्यूम कर रहे हैं, सारा मैट वगैरह निकाल दिया है। और सफाई तो चलो अच्छे से कर रहे हैं, टाइम लग गया लेकिन चलो ठीक है, अगर अच्छे से सफाई हो जाए तो बढ़िया है, ठीक है। देखते हैं अब क्या किस अकॉर्डिंग कैसे कितना सफाई करते हैं। अभी पहले इंटीरियर साफ़ कर रहे हैं, उसके बाद जाएगी वॉशिंग में।
सो भाई फाइनली सर्विस कंप्लीट हो गई है, ठीक है। और जो दो इशू डिस्कस किए थे उसका ये निकला कि पीछे तो इशू था भाई, वो आवाज़ जो आ रही थी वो सीट में कुछ था, सो वो थोड़ा सा गैप था, उसको सही किया उन्होंने, तो सीट एडजस्टमेंट कर दी। तो अब वो आवाज़ अभी आ नहीं रही, अभी तो नहीं आ रही, बाकी मैं कंफर्म करूँगा एक दो बार और टेस्ट करके, उनके सामने भी टेस्ट किया तो नहीं आ रही थी। और जो अलाइनमेंट का इशू था ना, अलाइनमेंट वाला तो भाई वो कह रहे हैं कि ये कोई इशू नहीं है, आ, क्योंकि अभी जब टेस्ट किया ना उनके साथ तो ऐसा कुछ खास लगा नहीं। और बाकी सर्विस में जो टाइम लगा भाई साहब दबा के पाँच घंटे लगे हैं, और मेरी हो गई थी हालत बुरी, ठीक है। और कुछ था नहीं, जनरल चेकअप था, हाँ, बट ये था उनके पास चेकलिस्ट थी कि हमने ये ये चेक करना है, फटाफट उन्होंने चेक किया, ये चीज़ चल रही है, नहीं चल रही, चल रही है, नहीं चल रही, ठीक है ना। और उसके बाद उन्होंने जस्ट ऑयल चेक किया और अपना फ्लूइड वगैरह सब कुछ मतलब चेक कर लिया, ऊपर से करके नट बोल्ट जो भी थे थोड़े बहुत टाइट करने थे वो टाइट कर दिए। सो ये था जनरल सर्विस में, और उसके बाद इसमें कोई कॉस्ट नहीं लगी। और इसके बाद एक और चीज़ बताता हूँ कि वॉशिंग वॉशिंग में बहुत अच्छे तरह से काम किया उन्होंने, वॉश अच्छे से कर दिया। देखो अंदर ना पॉलिश वॉलिश भी कर दी है, ये देख रहे होगे, पता नहीं अभी कैमरे में आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक है। सो वॉशिंग में सही किया, ओवरऑल एक्सपीरियंस सही था। एक बार बाहर से दिखा देता हूँ मैं कि क्या लग रहा है अभी, तो बाहर चलते हैं ज़रा।
तो भाई यहाँ हम ना गलत पार्किंग पे खड़े थे, तो अंकल गुस्सा हो गए, कहते हैं यहाँ नहीं खड़े होना, ये कोई गवर्नमेंट ऑफिस है। तो चलो थोड़ा आगे चलते हैं, आगे चल के आपको दिखाता हूँ बाहर बाहर से पूरा व्यू।
और एक और चीज़, सर्विस सेंटर पे ना ट्रीट बहुत बढ़िया से किया। इशू छोटा सा था जो मुझे आवाज़ आ रही थी ना पीछे से खटखट की, तो मैंने क्लियरली बताया, बट उन्होंने दो तीन पहले तो सर्विस एडवाइज़र ने चेक किया, ठीक है, मेरे साथ गए थे और उन्होंने चेक किया तो आवाज़ उनको भी सुनाई दी, ठीक है ना। और फिर जो अपना सर्विस मैन था उसको भी चेक करवाया, तो आवाज़ तो आ रही थी, उसके बाद पता नहीं लग पा रहा था, लेकिन उन्होंने टाइम दिया। उसके बाद और मतलब तीन लोगों ने चेक किया, बारी बारी से ट्रायल लिया, ठीक है ना। तो ओवरऑल सही था एक्सपीरियंस, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि भाई आवाज़ आ रही है तो आपको कन्विंस कर दिया कि आवाज़ नहीं आ रही है। अच्छा अभी देखते हैं, बाहर से दिखाता हूँ कि कैसी गाड़ी हुई है। वॉशिंग ही हुई है, बाकी अंदर तो आपको पता ही है क्या जनरल में होता है, ठीक है ना। आओ दिखाता हूँ।
तो ये देखो अब सही लग रही है। हाँ नंबर प्लेट भी लग गई है क्योंकि फ्रेम आ गया था मेरा, ठीक है ना। सो साफ़ तो सही कर दिया है, बिल्कुल सही कर दिया है। वॉशिंग तो अच्छी की है, वॉशिंग भी की है अपना, थोड़े बहुत पैचेस पड़े हुए हैं पर ये क्या है खुद ही साफ़ करने पड़ेंगे, ठीक है ना। धूप आ रही है तो चलो अंदर ही चलते हैं। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस सही था और बाकी और बताएंगे आपको अगली वीडियो में। तो भाई ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया था, ठीक है ना। और बाकी और आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में।
तो भाई एक और चीज़, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबा देना। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में। Till then bye bye, take care.